हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ देवंदर साहो यूट्यूब के स्वागत है हम आज कंटिन्यू करने वाले हैं हाना जो सीरीज ओफ रियल नंबर्स पर जो क्वेशन पैक्टिस चर रहा तो उसी को कंटिन्यू करेंगे है तो आईए फर्स्ट क्वेशन देखते हैं यहां पाट सी क पूछन है फॉर एन ग्रेटर रिकोल टू लेट एन इकोल स्टुन अपन एन लॉग न यह उन्हें दिया हुआ है देन इन इन फॉर आप्शन पूछा देके जब देन की बात कुछ निए तो क्या समझना चाहिए पूर्यक्ट कौन है यह पूछ पूछ पूछाएगा अगर वह सामने से अगर कुछ निए लिखा देन ऐसा बस दिख दिया तो हमें समझना चाहिए उन्हें इनमें से कौन सा टू है यह पूछ ला है तो देखें फर्स्ट ऑप्शन जो दिया हुआ है सिक्वेंस एन तो यह जो सिक्वेंस है वन अपन एन लॉग इनकी लिमिट देख सबसे बसिए लिमिट एंटेंस to infinity in equal to limit एंटेंस to infinity वन अपन एन लोग एन और हमें पता है कि यह रेम incentivesCon ऐन अ करेण करेंगा सो CC limit जसेन कर गया इसका मतलब Convergent हो गया, ठीक है ना, अब n की limit 0 होने से क्या हुआ, n की जो series की necessary condition है, वो fulfill भी हो गया, खाना, तो पहला तो true है, ये clear हो गया कि sequence n is convergent, अब बताती है series convergent है नहीं, तो इनकी necessary condition fulfill हो चुके है, n n की limit 0 है, अब देखना ये है कि series n convergent है या नहीं, अब series n का मतलब है, series n equal to 2 to infinity, 1 upon n log n, तो इसे आप क्या किजे, इसको इस form में लिजे, n equal to 2 to infinity, f of n, याद होगा मैंने इस पर हना कौची integral test में भी बताया था, ठीक है, इसको मैं revise भी कर रहा हूँ, तो धिहान से देखिए, इसको f of n के form में लिखिए, तो यह जो f of x की रूप में अगर मैं लिखूँ, तो यह हो जाए, गवान अपन x log x, ठीक है ना, और किस पर बात चल रही है, किस पर बात चल रही है, closed interval to infinity, is positive and decreasing function on closed interval to infinity, clear हो रहा है, हाना, x log x का reciprocal है, हाना, x के बारे माँ आप जानते हो, यह होता है, हाना, बिल्कुल यहाँ origin से होते वे जाता है, और log x को भी आप जानते हो, यह होता है, इस तरीके से जाता है, x है, log x है, और खास बात यह है, कि दोनों increasing है, अब हमें 2 to infinity में बात कर रहे हैं, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, अब increasing क्या हो जाएगा, decreasing हो जाएगा, so यह decreasing भी है, positive भी है, closed interval 2 to infinity में, ठीक है न, विस statement तो आपको पता ही है, कौची integral test लगा रहे हैं, अब किसकी limit देखना है हमें, तो limit n tends to infinity, हमें इसकी limit देखना है, limit n tends to infinity, integration 1 to n, तो यहाँ कहा से start है, 2 से, तो 2 to n, और f of x into dx, तो limit n tends to infinity, limit n tends to infinity, integration 2 to n, 1 upon x log x into dx, ठीक है, अब हमें पता है कैसे substitution करना है, तो यहाँ पर हमने क्या किया, log x को माल लिया, u, तो 1 upon x into dx, इकोल टो हो जाएगा, du, तो यह हो जाएगा, limit n tends to infinity, integration, तो यह हो गया, dx upon x, 1 upon x into dx के जगम क्या होगा, du, upon यह हो गया, इसके जगम आपने माने u, 1 upon x dx के जगम du, इसके जगम में u, clear, limit भी तो change होगा, तो क्या होगा, तो अगर आप x के form में देखो, हाँ, x की जब value 2 है, तो यहाँ log 2, किसकी value, u की value, log 2, इसी तरह जब x की value n है, तो यह हो जाएगा, log, u की value, log n, और इसकी integration आपको पता है, यह होता है, log u, और log 22, log n, तो limit n tends to infinity, हाँ, इसके value क्या हो जाएगी, log, log n, minus log, log 2, हाँ, n tends to infinity, याद रखे, जब simply log लिखा जाता है, वो कौन से base में होती है, e के base में होती है, log पर वैसे में formula भी दिया हूँ, एक लेक्चर में, हाँ, तो e के base में होती है, और e के base में जो होती है, उसके घराव ऊपर जाता है, n tends to infinity पर infinity जाएगा, ठीक है ना, तो यह infinity जाएगा, तो log फिर से infinity ही जाएगा, so plus infinity के और अप्रोच करेगा, तो constant है, कोई fact भी पढ़ने वाला, so infinity जाएगा, इसका मतलब यह हुआ, plus infinity, मतलब इनके limit exist नहीं कर रही है, finitely value नहीं मिल रहा है, इसका मतलब यह convergent नहीं है, so not convergent, तो यहां लिखा क्या है convergent, तो यह discard हो गया, अब series n square पर बात किया गया है, हाना, series n square, तो इस पर जाये हैं, उससे पहले d को देख लेते हैं, हाना, क्योंकि d option, मैं minus 1 power n दिया है, क्योंकि यह दूसरा test इसमें लगने वाला है, तो हैं पहले इसको बता देता हूं, तो series n equal to 2 to infinity, देखिए, series n equal to 2 to infinity, minus 1 power n, n के जगह में रखा 1 upon n log n, कौन से test देखके तूरण समझा आगया होगा, तीन प्रकार की test आप लिए अपलाई कर सकते हो, या तो लाइबनेश test, या अबेल test, या डिकले test, तीनों मैं से कोई भी आप लिए अपलाई कर सकते हो, especially जो सरल सबसे ज़ाद हो कौन है, लाइबनेश है, उसी कम इस्तेमाल करेंगे, तो इसमें देखो, यह जो है, first point, क्या ही यह जो 1 upon n log n, जो है, इसका अगर sequence से यार करें, obvious है, monotonic, यह जो n log n है, यह increasing होता है, reciprocal है, क्या होगा? decreasing, monotonic decreasing, second point, इनकी जो limit है, limit n tends to infinity, 1 upon n log n, यह क्या होता है, 0 होता है, तो दोनों अगर apply हो गया, तो by leavenage test, series minus 1 power n, यह हो जाएगा, n log n is convergent, clear है, ओके, अब आते हैं, C option में, third option पर, तो n square हमें दिया हुआ है, तो देखे, n square है, अगर necessary condition के, अगर हम बात करें, हाना, तो हमने देखा था, हाना, n की जो limit होती है, वो 0 जाती है, अब n square कर दो तो limit, 0 ही जाएगा, we know that, तो series n square, मतलब कि series, n equal to 2 to infinity, n equal to 2 to infinity, 1 upon n log n, पूरे का whole square, हाना, इसका मतलब यह हुआ, series n equal to 2 to infinity, 1 upon n square, और log n का square, हाना, तो देख सकते हैं, इनकी जो limit है, हाना, इसको हम comparison के थूरू बनाने कोशिश करते हैं, सबसे पहले मैंने दे लिया, 1 less or equal to log n, for every n greater or equal to, ठीक है, n less or equal to n log n, हाना, cs चलता रहेगा, for every n greater or equal to, तो n square less or equal to, n log n का whole square, तो फिर, 1 upon n square greater or equal to 1 upon, इसको हम n square log n का square लिख देते हैं, ठीक, इसको इधर ले लेते हैं, 1 upon n square log n का whole square, less or equal to 1 upon n square, this less or equal to this, clear, अब ध्यान से अफ़रो कीजिए, तो नहीं तो सोच रहे होगे, यह कहां से लिख दिया, तो obvious है, आप diagram बनाईए, वहां से clear हो जाएगा, अब यह, अब यह हमारा होता है 1, ठीक है, log n की value जो होती है, हाना, देख सकते हैं, 1 से उपर है, 1 से उपर है, मतलब आगे बरता जाएगा, हाना, n greater or equal to 1 से जो है, value, तो कभी यह हो जाएगा, कभी उपर, समझ आ रहा है ना, बात clear हो रही है ना, तो important बात यह था, कि जो log n होती है, यह हमारा 1 है, यहाँ नहीं देखना है, एक्चोली इधर देखना है, तो यह क्या हो रहा है, increase हो रहा है, important बात यह है, कि 1 के equal या 1 से बड़ी हम लिख सकते हैं, for every n greater or equal to m लिखा है, ऐसा नहीं कि 1 से इस्टार्ट हो, ऐसा नहीं है, ठीक है ना, बात clear हो रही है, confirm हो रहा है, हाँ कोई भी doubt होता है, comment कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप देखके समझ पा रहे हैं, कि यहाँ पर यह बढ़ती जारी, बढ़ती जारी, so 1 less or equal to log n, मैंने क्यों कि यह पता चल गया होगा, n का मैंने multiplication कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, अब square मैंने कर दिया, reciprocal मैंने ले दिया, तो यहाँ पर देखो, यह sign जो है पदल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं, अब फिर से less or equal to this, क्योंकि यह मैंने इधर लिखा, इसको मैंने इधर लिखा, अब on both side, अब देखिए, यह series है, यह series है, n equal to 2 to infinity, n equal to 2 to infinity, अब देख लिजी, यह series, convergent है, convergent से छोटा, convergent, आप अगर कोई दूसरा test एपलाई करना चाहते है, बिल्कुल कीजे, क्योंकि convergent है या नहीं, इस बात को हमें समझना है, ठीकला है, तो यहां से बात clear हो गई, कि यह जो series है, यह convergent है, तो यह भी true, और यह तो true हो ही गया था, so, options, a, c, d, 3 होगा, क्योंकि parts ही का है, तो यह, यह और यह, confirm, next question, मैंने question लिया, June 2017 का, देखे, क्या है, for a greater than 0, the series, a power ln n, is convergent, if and only if, 4 में से कोई भी एक option, because part D का question है, clear ना, तो देखे, हम सबसे पहले, देखे, यह a greater than 0 दिया, यह भी बहुत important चीज है, a power ln n, हमें पता होना चाहिए, ln x equal to log e x, मैंने, एक logarithm में पर lecture भी दिया था, उसमें मैंने दिखा भी था, ln x equal to log e x होता है, जब log 10 में convert होना है आपको, तो 2.303 का इसमें multiplication करना चाहिए, clear हो रहा है, तो हमें इससे मतलब है, यह ln को मैं log के form में लिख रहा हूँ, क्योंकि log के form में लिखने से ठीक भी रहता है, आपको formula log के रूप में ही ज़्यादा ज़्यादा पता है रहता है तो देखें क्या है, series n equal to 1 to infinity a power ln n, इसको मैंने क्या किया, लिखने का technique भस है, a power log e n, ठीक है न, अब n के power में लाने की कोशिस केजिए, क्योंकि जो test लगाने वाले हैं, वो n के form में रहेगा, तभी आप लगा सकते हैं, तो n power log e a, आपको ये भी result पता है की, ठीक है, clear है, a power log e b equals to b power log e a, confirm ना, तो ये a b, b a change हो गया, a n, a ने change हुआ, log के साथ जो भी रहता है, वो greater than 0 होना चाहिए, n थो में सा greater than 0 होता है, because 1 से स्टार्ट होता है, a b greater than 0 होना चाहिए, मैंने कहात ही स्टार्टिंग में दिया भी है न, a greater than 0, अब देखिए, मैं इसको सिरीज, n equal to 1 to infinity, 1 upon के form में लिखूँगा, n power minus हो जाएगा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, by, हाना, आप, खातां के जो नियम पड़े है न, वहाँ से, अब देखिए, n equal to 1 to infinity, 1 upon n power log a inverse, हाना, n power जो है, हाना, इसमें minus 1 है न, उस minus 1 को मैं power में ले जा सकता हूँ, फार्मूला है, log m power, n equal to n log m, मैंने इस फार्मूला का स्थेमाल किया, अब देखिए, ये जो है, convergent उठाने पूचा है, न, convergent, हाना, तो फिर, मैं यूज करने वाला हूँ, p test, p series test, by p series test, series, हाना, इस convergent, if, and only if चलता है, याद रखिए, ये भी if and only if चलता है, हाना, actually मैं definition, जो या statement जो रहता है, p test में, याद रखिए, ये जो series convergent होता है, तो guaranteed है, p greater than 1 होगा, और अगर divergent है, तो p less than 1 होगा, और अगर p greater than 1 है, तो convergent, convergent तो p greater than 1, p greater than 1 तो convergent, इस फिर, लो लिप चलता है, ये भी धियान रखिए, ठीक है न, अब देखिए, ये जो है, क्या होना चाहिए, यहाँ पर p के जगम क्या है, यहाँ पर p के जगम में है, log e inverse, जो कि greater than, ठीक है न, तो इसको p test में हम लगा, लगाएंगे, तो क्या होना चाहिए, greater than 1 होना चाहिए, फोल convergent, तो देखिए, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, log e, a inverse greater than, इस 1 को मैं, log e, e लिख सकता हूँ, ठीक है न, क्योंकि इधर log ही है, इस फोर में मैं लिख दिया, ठीक, अब देखिए, ये जो है, a inverse greater than e आया, यानि कि 1 by e, ये हो जाएगा, इस तरीके से, इसका मतलब ये हुआ, e greater than 1 upon a, ठीक है न, इसका मतलब कि ये हुआ, हैन इसी step को लिख रहाऊ, a less than 1 upon e, confirm, a less than 1 upon e हमने यहां से लाया, और a greater than 0 दिया है, a greater than 0 का मतलब 0 less than a, अब ये दोनों इस statement को एक साथ दिखें, तो 0 less than a, less than 1 upon e, confirm, clear है, तो देख सकते हैं, कि 0 less than a less than 1 upon e, और इसके conversion के लिए, ये होगा आपका condition, ठीक, next question, next question है, part B, December 2017 का, तेके, let n be a sequence of real numbers, sequence of real numbers, बोलने मतलब positive term sequence भी हो सकता है, negative term sequence हो तक तक इंपॉर्टेंट बात ये है, कि ये वाला condition, satisfy करना चाहिए, फिर उन्हें पूछा क्या है, and which of the following is necessarily true, necessarily true पूछा है, इन में से कौन सा है, जो आवश्रकत सत्य है, तो देखे, मैंने example लिया, a n equal to n, आपको ऐसे example लेना है, जो एक condition को hold कर रहा है, तो देखे, a 1 greater or equal to 1, अब a n plus 1, greater or equal to a n plus 1, for every n greater or equal to 1, अब यहाँ देखे लिजे, n plus 1, equal to n plus 1, for every n greater or equal to 1, equality तो hold हो रही न, आपने जो लिया n, first term 1 equal to 1, हाना, equality hold हो रही है, हाना फिर n plus 1, यह जो है, n plus 1 क्या होगा, n plus 1, और n के जगा में n plus 1, so equality यहाँ भी older है, for every n greater or equal to hold है, so यह है, आपने example लिया, अब बात आती है, इनमें से कौन सा option discard हो रहा है, याद रखे, for example is not proof, example discard करने का तरीका होता है, discard करते करते, answer तक पहुँचना, यह important बात है, तो series n square के उन्होंने बात कही है, तो series 1 by n square, और series 1 upon n square, यह तो familiar हो गई, example से, by p test, convergent होता है, इन्होंने बूला है, divergent, तो गड़बड हुआ, sequence n is bounded की बात कही है, sequence n क्या है, और यह क्या होता है, unbounded, especially, divergent, divergent to plus infinity, unbounded, लेकिन बूला है bounded, so discard, अब देख सकते हैं, कि example से discard कैसे हम कर रहे है, है न, clear हो रहा है, तो यह दोनों गड़बड हो गया, अब c बचा और d बचा, d option में देखे, series 1 upon, a n के जगा हमने क्या लिया था, n, उन्हेंने बोला है, convergent, होता ही है convergent, लेकिन 1 upon, हमने example जो लिया है n, उसमें n के जगा में रखो n, series 1 by n, क्या convergent है, नहीं, by, यह भी तो आप जानते हो, pts से और familiar हो गया इस example से, यह भी गड़बड हुआ, ठीक, जब तीन option, ऐसे भी होता है, एक example में तीन discard हुआ, यह बहुत अच्छी बात है, कभी-कभी एक से ज़ादे example से लेकर भी देखने होता है, important बात यह है, यह part C का ही approach होता है, मैंने जो technique हमें सब, जितना question में बतारों सब, जितने भी technique में रहा है, यह सब part C का approach करने का technique है, हाना, और इससे फाइदा यह होता है, कि discard हो जाने के बाद, जो बचा वो यह ही है, और यह actually result के तौर पे, series 1 upon any square convergent, हाना, यह होता ही है, खीक है ना, आप series, आपने जो लिया था, उसको भी देख लेजे, मैंने यह लिया था, series 1 upon any square convergent, तो यह तीनों discard मता हो हम सर, यह होगा, clear, तो यह हो गया, हाना, next, ओके, तो पार्ट C का question मैं ले रहा हूं अभी, हाना, December 2017 का, और यह हमार लास्ट question होने वाला है, तो दियान से देखिएगा, हाना, four options दिया है, पार्ट C का है, एक से ज्यादा भी हो सकता है, multiple correct है ना, तो क्या चीज़े हैं यहाँ पर, which of the following is our convergent, पूछा है उनों ना, तो convergent को देखेंगे, देखिए, सबसे पहले चीज़े है, कौन-कौन से problem create कर सकता है, उनको देखिए, मैं B से start कर रहा हूं, तो जो B option है, for B options देखिए, series, N equal to 1 to infinity, N power, minus 2, 2 power M, है ना, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं, N equal to 1 to infinity, N, 2 power N upon N square, देखिए, limit, सबसे पहले हम ऐसा necessary condition ही, देखिए, है ना, आपको पता होना चाहिए, ये infinity upon infinity फर्मा रहा है, so limit, N tends to infinity by L hospital rule, ये हो जाएगा, 2 power N, log 2, upon, N square हो जाएगा, 2 N, फिर से आप कीजिए, क्योंकि infinity upon infinity फिर से आ रहा है, तो 2 power N, log 2 का whole square, upon, ये 2 N है ना, अब बचा 2, अब देखिए, N tends to infinity करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 2 power infinity के और फगेगा, N plus infinity के और फगेगा, clear हो रहा है विए आपको टेकनिक के याद होना चाहिए, कि अगर ये polynomial के फॉर्म में हो एक exponential है, तो देखिए, exponential उपर में है, N infinity के और जा रहा है, तो plus infinity आएगा, अगर exponential नीचे में है, clear हो रहा है, तो ये necessary condition ही फुल्फिल नहीं कर पा रहा है, तो ये अगर सब्सक्राइब हो नहीं सकता, अब बात करते हैं, अगर सी की, तो सी के है हमारा, series N equal to 2 to infinity, 1 upon N log N, इसको मैं है ना, दो बार बता चुका हूँ, जब कौची इंटिग्रल टेस्ट बता रहा, तो उससमें एक्जांपल में बताया था, और इससे पहले बारे जो lecture था, उसमें भी मैंने इसके बारे में डिस्कस किया है, अगर आप उस वीडियो को नहीं ते, बिल्कुल आप देख लिजे, कौची इंटिग्रल टेस्ट से इसकी जो लिमिट जाती हो, प्लस इंफिल्टी जाती है, मतलब इनकी जो वैल्लियो है, वो इंफिल्टी को रिप्रोच करती है, तो यह नॉट कनवर्जन, इट इस डैवर्जन एक्चुरी, वो कनवर्जन पूछा है, तो याद रखें न, कौची इंटिग्रल टेस्ट से यह जो है, इस नॉट कॉनवर्जन, तो यह भी डिसकार्ड, अगर डी की बात करें, इसकी, तो यहाँ भी देखें, लिमिट एंट टेंस तो इंफिनिटी, वन अपॉन एन, लॉग 1 प्लस 1 अपॉन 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 तो देखें, लिमिट एंट एंट टेंस तो इंफिनिटी, वन अपॉन अपॉन एन, वो लॉग 1 प्लस सम्थिंग दिया है, मतलब वो यह बोलना चाहरे कि, वह यह मुझे तोड़ो, हाँना, मैं तो उसको expansion करो तो 1 by n minus 1 by 2 n square plus 1 by 3 n cube minus n so on expansion तो पता है ये log 1 plus x का हा न उस फाम में टूटा अब limit n tends to infinity 1 upon 1 minus clear न एक ऐसे टूटा है कैसे break हुआ है 1 by n log 1 plus x तो 1 by n मतलब की x minus x square by 2 plus x cube by 3 minus ऐसा चलता है अब देखे n को जब अंदर से बुणा करेंगे तो minus multiply कीज़े minus 1 by 2 n plus 1 by 3 n square minus n so on अब ये हो जाएगा 1 upon 1 minus 0 0 पूर 0 तो बच्छा कितना वार 1 ठेक है उनकी limit आ रही है 1 not equal to 0 यहाँ भी necessary condition fulfill नहीं हो रहा है इसका मतलब यह भी गड़बड कर रहा है जब तीनों desire to answer ही हाना part c होने से कभी नहीं समझना है कि यह जो है एक से जाद ही होगा हाना जरूरी नहीं है अकर यह r भी लिखा रहता है तो भी एक option true है तो एक ही true होगा r और easy से confuse नहीं होना है तो देखिए अगर हम इसको फिर भी आप पूछेंगे n square upon 2 power n n की limit आप जानते हो limit intensity n square upon 2 power n नीचे infinity ओ कर रहा है तो और और किदर जाएगा 0 की ओर so necessary condition fulfill हो रहा है अब test हम लगाना चाहते हैं अगर इसमें भी n रहता ना तो हम लगा सकते थे कौची test बट इसमें n नहीं है तो d number test लगाने कोशिस करते हैं तो n equal to n square upon 2 power n bn equal to sorry n plus 1 equal to n plus 1 का whole square upon 2 power n plus 1 तो n plus 1 upon n तो हो जाएगा n plus 1 का whole square upon 2 power n plus 1 upon n division n square upon 2 power n तो देखिए n plus 1 1 का whole square upon 2 power n dot 2 कर क्लिक सकता हूँ अब इसको question हाना ये product में convert किया तो उपर और नीचे जिसमें सही है और ये cancel अब इसको देखिए हाना इसको हम क्या लिक सकते हैं 1 by 2 बचा है न 1 by 2 अब इसको एक साथ लिजे n plus 1 upon n whole square whole square 1 by 2 1 plus 1 by n का whole square ये था value n plus 1 upon n के तो आप क्या करना है tacking limit on both side n tends to infinity तो n tends to infinity ले लिजे तो limit n tends to infinity n plus 1 upon n तो half 1 plus 0 का square half जो की less than 1 है by dElembert हाना dElembert ratio test हाना क्या है ये less than 1 है न इसका मतलब की क्या होगा series is convergent clear है इसका मतलब ही convergent है तो इस तरीके से ये भी हो गया ऐसे आप खुद सी example भी और देखिए कीजिए doubt होता है comment कर सकते हैं तो आज किस लेक्चर के साथ इस chapter का भी अंत होता है next chapter हम next lecture में continue करेंगे function के बारे में पढ़ने वाले है graph अगर अभी उसमें देखेंगे domain brain भी देखेंगे तो channel बने रहिए अगर नए हो तो subscribe कीजिए like कीजिए, share कीजिए comment कीजिए thank you